हेलो दोस्तों, welcome to Livelong Wealth. Livelong Wealth के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मेरा नाम आदित्य सिंह है और आज हम बात करेंगे सेबी द्वारा एक डेटा पे जिसमें ये बताया गया है कि कितने traders प्रॉफिट करते हैं, कितने traders लॉस करते हैं। अगर आप भी उनमें से हैं जो कि एफ एन ओ ट्रेडिंग कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए वीडियो बहुत अच्छा हो सकता है। इसको एंड तक देखिए और सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें Livelong Wealth के चैनल को, ताकि आप तक हमारी वीडियोस पहुँचते रहें। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं इस रिस्क डिस्क्लोजर ऑन डेरिवेटिव की, जो कि जब भी आप ब्रोकर टर्मिनल को लॉगिन करेंगे, क्या चाहे वो जीरोधा हो, ग्रो हो या कोई सा भी ब्रोकर हो, तो एक रिस्क डिस्क्लोजर आता है सेबी की तरफ से, मैंडेटरी किया गया है सारे ही ब्रोकर को दिखाना, ताकि आपको पता हो कि जो आप काम कर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की है और उसके बेनिफिट्स क्या हैं या लॉसेस क्या हैं। सबसे पहले अगर आप देखें तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है 9 out of 10 individual traders in equity futures and option segment incur net losses. जी हाँ, फ्यूचर एंड ऑप्शन की बात की गई है, इक्विटी, स्विंग, पोजिशनल इक्विटी से रिलेटेड कोई भी बात नहीं की गई है। बात की गई है फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट की। क्यों बात की गई है फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट्स की? क्योंकि ये देखा गया है कि ऑप्शंस में ट्रेडिंग वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। अगर पिछले सात आठ सालों की बात करें तो ये कम से कम 40 से 50 गुना बढ़ गए हैं और उसकी वजह से लॉसेस भी हो रहे हैं। तो स्पेशली फ्यूचर एंड ऑप्शंस की बात की गई है यहाँ पे। इसमें लिखा हुआ है कि नौ, दस में से नौ लोग, मतलब 90% लोग जो इस सेगमेंट में ट्रेड कर रहे हैं वो लॉस में हैं। अब ये आप दो तरीकों से देख सकते हैं, इसमें कुछ डिमोटिवेशन है और कुछ मोटिवेशन भी है, इस पे हम बात करेंगे आगे। On an average loss maker registered trading loss close to पचास हज़ार, मतलब लगभग पचास हज़ार के आसपास एक एवरेज ट्रेडर लॉस करते हैं। जनरली आप देखेंगे लोगों का तो पाँच दस लाख बीस लाख करोड़ों रुपए का भी लॉस होता है, बट एवरेज करेंगे तो ये संग-, ये रकम पचास हज़ार आती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, over and above the net trading losses incurred, loss maker expend an additional 28% of net trading losses as transaction cost. इस ट्रांजैक्शन कॉस्ट में आती है ब्रोकरेज, सरकार को दी हुई एसटीटी और वो सारे चार्जेस। इसका मतलब आप लॉस तो कर ही रहे हैं, अगर आपने एक लाख लॉस किया है तो लमसम उसका 28% जो है वो तो सिर्फ और सिर्फ ब्रोकरेज का है। इससे क्या समझ में आता है? ओवर ट्रेडिंग। इस पे भी हम अभी बात करेंगे कि इससे हम कैसे बचें। दूसरी चीज़ है कि जो लोग प्रॉफिट कर रहे हैं, जो लोगों ने प्रॉफिट किया है, 15 से 50% तक उनका प्रॉफिट चला जाता है इस ट्रांजैक्शन कॉस्ट में। तो क्या समझ में आ रहा है कि ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो है ये काफ़ी बड़ा मुद्दा है। लॉस कर रहे हैं तो भी आपको देना पड़ रहा है, प्रॉफिट कर रहे हैं तो भी आपको देना पड़ रहा है, लॉस कर रहे हैं तब तो आपको अपनी जेब से निकाल के देना पड़ रहा है, प्रॉफिट जो आने वाला है उस पर भी आप ट्रांजैक्शन कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा दे रहे हैं, 15 से 50% के बीच में। इनकम टैक्स उसके बाद और देना पड़ेगा आपको। तो ये सारी बातें हैं।
अब इसको देखने के दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका तो ये चीज़ कि बात सही है कि 10% लोग ही प्रॉफिट कर रहे हैं, तो क्या ये करियर की तरह सोचना चाहिए, करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। मैं ये बोलना चाहूँगा कि ट्रेडिंग का मतलब सिर्फ ऑप्शंस नहीं होता है, ट्रेडिंग का मतलब इक्विटी भी होता है, ट्रेडिंग का मतलब स्विंग ट्रेडिंग भी होता है। आप कुछ अच्छे शेयर्स को खरीद के उसको 10% 15% ऊपर बेचेंगे, उसको भी ट्रेडिंग ही कहा जाएगा। और ऐसे लोगों का डेटा सेबी ने अभी डिस्क्लोज नहीं किया है कि उसमें क्या प्रॉफिट लॉस है। मेरा ये मानना है कि उसमें प्रॉफिट ज़्यादा होने के चांसेस हैं, क्योंकि आप अच्छे शेयर्स को होल्ड कर रहे हैं और अच्छे बिजनेसेस, अच्छे शेयर्स के ग्रो करने की संभावना ज़्यादा होती है। ट्रेडिंग एक काफ़ी ज़्यादा रिस्की गेम है, लेकिन आप ऐसा समझो कि लेट सपोज कि 100 लोग हैं, इनको हम दो कैटेगरी में बांट देते हैं। एक कैटेगरी जो कि 90% लोगों की है जो लॉस कर रहे हैं। अच्छा, इसमें मैं एक और बात बता दूं, जो लगातार प्रॉफिट करते आ रहे हैं या जिनका बहुत हाई प्रॉफिट है, शायद उनको इसमें बहुत ज़्यादा इंक्लूजन नहीं मिला है उस। लेकिन आप ये देखो कि मैं अभी ये मान के चल रहा हूँ इसी डेटा के हिसाब से 10% लोग प्रॉफिट कर रहे हैं, ठीक है, 90% लोग लॉस किया, 10% लोगों ने प्रॉफिट किया, करेक्ट है। अब आप ये देखो, डिमोटिवेशन की तरह देखोगे तो ऑब्वियसली आप एक मैथमेटिकल टर्म में प्रोबेबिलिटी लोगे तो आपके 90% चांस तो लूज करने के हैं। लेकिन आप ये बताओ कि 10% लोग जो प्रॉफिट कर रहे हैं वो इन 90% लोगों का पैसा भी तो ले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि trading is a zero sum game. इसका मतलब है किसी का प्रॉफिट है तो किसी का लॉस है, लॉस और प्रॉफिट दोनों बराबर है। अगर 5 लोगों ने मिलकर 5 लाख का लॉस किया है तो शायद किसी एक ने या दो ने वो पूरे 5 लाख रुपए कमाए भी हैं। तो अगर आप मोटिवेशन की तरह देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि हमें आना है इस कैटेगरी में जिसमें 10% profitable ट्रेडर हैं और हमें निकलना है इस कैटेगरी से जहां पे हम लॉस कर रहे हैं। अब हमें ये समझना चाहिए कि ऐसा क्या कर रहे हैं ये लोग कि ये प्रॉफिट में हैं। अब आप देखो, कोई भी आप एग्जाम लो, यूपीएससी का एग्जाम लेते हैं, 10 लाख लोग पेपर भर देते हैं लमसम, उसमें से सिर्फ 80 लोग आईएएस बनते हैं। इसका मतलब वहां पे तो 99.5, 99.8 चांस है लॉस करने का, करेक्ट। आप कोई भी सरकारी एग्जाम दे दोगे आपको ये समझ में आएगा कि 99% केस में तो आपका नहीं होने वाला कुछ। आप कैट देने जाओगे आपको पता चलेगा 97, 98 परसेंटाइल अगर नहीं है तो आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा। आप आईटी का भी एग्जाम देने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि आपको टॉप रैंकर्स अगर लाना है तो आपको टॉप 1% में होना ही पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि सक्सेसफुल लोगों का जो रेशियो होता है वो यही होता है। तो इसको हम यहाँ पे ऐसा देख सकते हैं कि यहाँ तो 10% है, मतलब हमारे होने के चांसेस 15-20 गुना ज़्यादा हैं हमारे यूपीएससी में, हमारे किसी अच्छे कॉलेज से आईटी या आईएम से कोई डिग्री लेने में या किसी भी बिजनेस में सक्सेस होने के।
इवन 95% स्टार्टअप्स भी फेल होते हैं। तो क्या हम ये सारा काम करना बंद कर देंगे? बिल्कुल नहीं। तो ट्रेडिंग भी आप वैसे ही लें, लेकिन आप ये देखो कि जो एक परसेंट लोग आई बनते हैं या अस्सी लोग, मतलब point two, point three percent लोग जो आई बनते हैं, या किसी भी ट्रेड में, किसी भी फील्ड में, किसी भी बिजनेस में जो भी सक्सेस होते हैं, वो हमेशा कुछ अलग करते हैं बाकी जनता से। बाकी भीड़ तो भीड़ की तरह भेड़ चाल चल रही है, जो सब कर रहे हैं सब कर रही है, लेकिन जो सक्सेसफुल लोग हैं वो थोड़े कुछ काम अलग करते हैं। ट्रेडिंग में उसी काम को हम बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट। ट्रेडिंग में उसी काम को हम कहते हैं रिस्क मैनेजमेंट और डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन और रिस्क मैनेजमेंट आपको उन सारे ट्रेडर्स से अलग करता है जो कि लॉस मेकिंग है। दूसरी चीज, यहाँ पे एजुकेशन बैरियर बहुत है। जनरली लोग बिना एजुकेशन के ही ट्रेड करना शुरू कर देते हैं। आप समझो आप कोई भी बिजनेस करने जा रहे हो, लेट सपोज आप आ, कोई टूरिज्म का बिजनेस करने जा रहे हो, उसके लिए आपको कुछ चीज़ें चाहिए, कुछ नॉलेज होनी चाहिए। आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने चाह रहे हो, आपको कुछ चीज़ें चाहिए, थोड़ी उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। बट ट्रेडिंग में कोई बैरियर ही नहीं है, कोई एंट्री बैरियर नहीं है। आपने डीमैट अकाउंट खोला, आप ट्रेड करना चालू कर दिए, आपको कुछ नहीं पता कॉल क्या होती है, पुट क्या होती है, इक्विटी क्या होता है, बट आप फ्री हो ट्रेड करने के लिए। अब ऐसा होगा तो ऑब्वियसली लॉस होगा। आप कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हो, ब्रोकर आपसे कुछ नहीं पूछता है कि आपको कोई एक्सपीरियंस है नहीं है, आपको आता है नहीं है। तो मेरे हिसाब से, और सरकार भी बहुत ज़्यादा ट्राई कर रही है ये नब्बे परसेंट की संख्या को कम करने के लिए, ताकि थोड़ा सा संतुलन आए। उसके लिए मेरे हिसाब से एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोई अच्छा कोर्स करो, यूट्यूब पे जाके खुद से पढ़ो, कुछ रिसर्च पेपर देखो, थोड़ी सी जानकारी लो कि आप जो कर रहे हो आप करना, करना क्या चाह रहे हो, उसके आपको समझ है कि नहीं। अब जब आपको समझ आएगी तब आपको ये पता होगा कि आपकी सारी टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस पंद्रह से बीस परसेंट ही काम आती है। अच्छे ट्रेडर में ये दो क्वालिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक है रिस्क मैनेजमेंट, आप कितना रिस्क ले रहे हो, पैसा। आप बहुत सारे ट्रेडर्स आते हैं, उनसे पूछो कि अगर आप एक लाख रुपए है तो भाई आप कितना पैसा कमाने की सोच रहे हो, वो बोलते हैं सर एक लाख रुपए है तो पचास हज़ार महीने तो होने चाहिए। तो आप सोचो अगर एक लाख से पचास हज़ार महीने भरते तो क्यों हम बीटेक, एम बी या बड़े बड़े कोर्सेज करने के बाद एक पचास हज़ार की जॉब करते या एक लाख की जॉब करते। तो इसका मतलब हमारा एक्सपेक्टेशन जो मार्केट से है वो बहुत ज़्यादा है। तो एक्सपेक्टेशन अगर लिमिटेड रहेगा तो हमारे पास होने की संभावना ज़्यादा रहेगी, रिस्क हम कम लेंगे। दूसरी चीज़ डिसिप्लिन। डिसिप्लिन में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे आपने देखा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ओवर ट्रेडिंग। हमने बात की कि ब्रोकरेज और चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं। ये बहुत ज़्यादा क्यों हैं? क्योंकि आप दिन के पाँच ट्रेड, दस ट्रेड, पचास ट्रेड तक डाल रहे हो। हमें अगर दिन का एक ट्रेड या दो ट्रेड भी अच्छा मिल जाए, हमें सिस्टम को क्लोज करके ओवर ट्रेडिंग से बचें, तो ब्रोकरेज और चार्जेस तो अपने आप कम हो जाएंगे। ये हमें लॉस कम करने में भी मदद करेगा और प्रॉफिट जो है वो भी अपने घर ले जाने में मदद करेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम थोड़ी सी एजुकेशन लें, ये दोनों चीज़ एजुकेशन से ही आएगी। करने के पहले थोड़ा सोचें, समझें हम क्या कर रहे हैं, एक प्लान बनाएं, उसी प्लान को ट्रेड करें और धीमे धीमे अपने कैपिटल को स्केल अप करें। सिर्फ इससे ना डरें कि 90% लोग लॉस कर रहे हैं तो हमारा भी लॉस होगा। जैसा हमने बात की, कोई भी काम आप करने जाओगे, बहुत अच्छा काम है जिसमें सक्सेस के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो ऑब्वियसली प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है। देश में सक्सेसफुल लोगों की प्रोबेबिलिटी या देश में सक्सेसफुल लोगों की जो परसेंटेज है वो बहुत कम है। तो थैंक यू वेरी मच. आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट्स में बताएं अगर आप भी फुल टाइम ट्रेडर बनना चाहते हैं या आपको कोई भी टॉपिक पे एक डिटेल्ड वीडियो जानकारी चाहिए तो भी आप कमेंट में बताएं। जिस टॉपिक पे सबसे ज़्यादा कमेंट आएंगे उस पे हम अगली वीडियो बनाएंगे। Thank you.